दोस्तों अगर आपको चाहिए रेलवे पुलिस यूपी ट्रिपल सी एससी बैंक या फिर किसी आने परदियोंगी परिच्छा का स्टेडी माटेरियल तो आप एक काम तुरंथ का लिजे आपको नीचे वीडियो के डिस्कप्शन में हमारे आनेकेडमी का लिंक मिल जाएगा जहां से आप हमें फॉल्ल कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं आपको जिस पुर्दियों की परिच्छा का स्टेडी मैटेरियल चाहिए आपको प्रवाइड किया जाएगा इसके साथ साथ आपको railway UP SSC SSC की live class भी provide कराई जाएंगी दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का railway भरती 2018 जैसा कि आप सभी जानते हैं इस बार कुछ नए नियम लागू की गए हैं जिसमें waiting list त्यार की जाएगी और आपका selection होने का chance होगा अगर उमिदवार अपना पद ग्रहेंड नहीं करता है तो waiting list में रहने वाई लोगों को नौकरी दे दी जाएगी तो आप में से बहुत से लोगों का यही सवाल है मेरे पास आया हुआ है किसर waiting list त्यार कैसे की जाएगी और कब की जाएगी और किस प्रकार से selection होगा waiting list में रहने वालों का तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इसी बात को विस्तार से लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पे नए हैं उनसे निवेदने प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें आपका जब result आए उसके साथ साथ एक waiting list आएगी यहां पर आप देख सकते हैं तब कुछ उमिद्वारों को waiting list में सामिल किया जाएगा अगर कोई चैनिस्त उमिद्वार किसी कारण वास जॉइन करने से इंकार कर देता है तो waiting list में सामिल उमिद्वार को बुलाए जाएगा यानि बाद में भी कुछ उमिद्वारों की किस्मत चमक सकती है रेलो भरती बोर ने बताया है कि waiting list में कुल वैकेंसी के 50 हीज़ी उमिद्वार सामिल के जाएगे तो आपके सवाल का जवाब यही है कि जवाब का result आएगा तो उसके साथ साथ एक waiting list आपको मिलेगी जिसके आधार पर आपका selection होने के संभावना बढ़ सकती है यहीं अगर कोई उमिद्वार अपना पद गरहर नहीं करता है तो उसके इस्थान पर आपको नोकरी दी जा सकती है जो भी लोग waiting list में सामिल होंगे उनका चैन भी संभाव है तो यह थी वज़ा जिसाधार पर आपका selection हो सकता है कम नंबर आने के बाद भी तो फिलाल आज के वीडियो में इतना ही आगे की update के लिए हम से जुड़े रहें धन्यवाद